हेलो एवरीवन, मैं नीरज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Nk G S study पर। बिहार लेडीज़ कांस्टेबल का नया vacancy आ गया है, आज से जो है application start हो गया है। इस video में मैं आपको फुल डिटेल्स बताने जा रहा हूं इस vacancy के बारे में। पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से डाउनलोड करके आप खुद से भी पढ़ सकते हैं। और मैं साथ ही साथ आपको यहां पे पूरा सिलेक्शन प्रोसेस, क्या प्रक्रिया है, आवेदन कैसे करना है, कितनी पोस्ट है, उन सभी चीज़ों के बारे में आपको इस video में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बिहार की महिलाएँ जो भी बिहार पुलिस की तैयारी कर रही हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है ये। लेकिन उससे पहले छोटा सा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बिहार से संबंधित कोई भी इन्फॉर्मेशन होता है मैं पहले अपने इस चैनल पर अपलोड करता हूं। उसके साथ ही साथ बिहार के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अगर आप तैयारी करें तो उसके रिगार्डिंग में मैं यहाँ पर आपको वीडियोज प्रोवाइड कराता हूँ, तैयारी करवाता हूँ, ठीक है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अच्छा अगर video लगे तो। तो चलिए video में हम लोग आगे बढ़ेंगे और notification को देखते हैं क्या notification. उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट डेट है वो देख लीजिए आप। तो application जो start है वो आज से स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट कब तक है तो 24 जुलाई तक लास्ट डेट है। कितनी पोस्ट है तो चार सौ चौवन पोस्ट है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, पीडीएफ मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसा नहीं है कोई ये फैक्ट न्यूज़ है, ठीक है। हो सकता है कि किसी को लगे कि फैक्ट न्यूज़ भी बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एक सेकेंड, हाँ ये देखिए यहाँ पे एक मिनट, ये notification है, देख लीजिए, ठीक है। पढ़ सकते हैं आप खुद भी। केंद्रीय चयन पार्षद भी, ठीक है, सिपाही भर्ती सरदार पटेल, ये एड्रेस हो गया, ठीक है। बिहार पुलिस अंतर्गत बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन। यहाँ पे एक चीज़ महत्वपूर्ण है कि ये जो vacancy लिया जा रहा है वह स्वाभिमान बटालियन के अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ अनुसूचित जाति की जो महिलाएं हैं, सॉरी अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी कैटेगरी की जो महिलाएं हैं, सिर्फ उनके लिए vacancy निकला हुआ है। तो उनके लिए बहुत ही एक अच्छा सुनहरा अवसर है कि वो जो है इस जॉब को प्राप्त कर सकती है, ठीक है। सिर्फ एसटी कैटेगरी, यहाँ पे बात में बता दूं, पहले ही क्लियर करता हूं, ठीक है, कि अगर आप किसी और कैटेगरी से बिलोंग करती हैं तो आपके लिए ये video नहीं है, आप यहाँ पे video को छोड़ सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ जो बिहार की एसटी कास्ट की जो महिलाएं हैं यानी कि जो एसटी कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए vacancy निकाला गया है, स्पेशल vacancy है ये, ठीक है। तो आ, समझ में आ गया आपको, मैं सिर्फ बिहार की महिलाएं एसटी कैटेगरी की जो है वही अप्लाई कर सकती हैं। चलिए मैं अब आगे आगे दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। चार सौ चौवन पोस्ट है इसमें, ठीक है। आवेदन प्रक्रिया ये सब पढ़ सकते हैं आप जो, ठीक है। पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पे सब जो भी डिटेल है वो पढ़ लीजिएगा। मैं जो इंपॉर्टेंट वही सिर्फ बताता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे सिर्फ साफ साफ लिखा हुआ है, बिहार स्वाभिमान अनुसूचित पुलिस बटालियन में जो है अनुसूचित जनजाति की महिला होना अनिवार्य है, ठीक है। राष्ट्रीयता इंडियन होनी चाहिए आपकी और क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है। ट्वेल्थ पास आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। इसके साथ ही साथ एक और चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, कि आपका जो उम्र है वो एक एक दो हज़ार बीस यानी कि एक जनवरी दो हज़ार बीस को जो है अठारह साल हो जाना चाहिए। और उसके साथ ही आपकी जो क्वालिफिकेशन भी है जो वो भी एक एक दो हज़ार बीस को ही पूरी हो जानी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका अगर आप जो है ट्वेल्थ की जो है 2020 में अभी अप्लाई पास किया है इस साल और आप अप्लाई कीजिएगा तो आपका जो है एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा या लास्ट में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। वो क्यों मैं आपको यहाँ पे notification में दिखाऊंगा आगे, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैं आपको फिजिकल के बारे में बता दूँ तो ऊंचाई के लिए कोई हाइट के लिए कोई नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन उसमें आपको 155 सेंटीमीटर आपका मिनिमम जो है हाइट होना चाहिए। इससे कम हाइट है तो आपका जो है वैकें एप्लीकेशन रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। नियुक्ति कैसे होगी तो पहले लिखित परीक्षा होगा, जो बिहार पुलिस का जो पैटर्न है उसी पैटर्न पे ही एग्जाम का कोई अलग से पैटर्न नहीं है। अगर आप पहले से ऑलरेडी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा बिहार पुलिस के पैटर्न के बारे में। तो जो रिटन एग्जाम होगा हंड्रेड नंबर का, ठीक है, इसका मार्क्स लेकिन नहीं जोड़ा जाएगा, लेकिन इसमें आपको कट ऑफ में लान आना होगा, मेरिट लिस्ट में आना होगा। मिनिमम जो है थर्टी परसेंट जो है आपको लाना है, लेकिन थर्टी परसेंट लाने का मतलब ये नहीं कि आप जो है एग्जाम के लिए जो फिजिकल के लिए क्वालिफाई करिएगा। ये थर्टी परसेंट आपका मिनिमम होगा, लेकिन जो कट ऑफ होगा उसी कट ऑफ के आधार पर ही मेरिट लिस्ट बनेगा रिटर्न पे, ठीक है। अब देखिए एग्जाम जो है ऑफलाइन होगा, ओ एम आर पेपर पे होगा, ठीक है। और देखो यहाँ पे आगे बताते हैं मैं आपको, और सिलेबस जो है वो बिहार पुलिस का जो सिलेबस है वही है, वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, या आप कहते हैं तो मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। वही बात है, थर्टी परसेंट आपको मिनिमम लाना है। अब देखिए मैं देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक लाइन देखिए, लिखित परीक्षा में अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं होगी। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक योग्यता या दक्षता परीक्षा के लिए क्वालिफाइंग होगी, यानी कि सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, ऐसा नहीं कि लिखित परीक्षा का जो है नंबर आपके मेरिट लिस्ट में जोड़ा जाएगा सिलेक्शन के लिए, ठीक है। सिर्फ इसमें आपको क्वालिफाई करना है। अब देखिए लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर आरक्षण, चलिए तो आरक्षण से संबंधित है, कोई चीज़ है नहीं, सिर्फ एसटी का है तो इसमें कोई आरक्षण का जो बिहार सरकार का लागू होता है वो चीज़ है। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है सौ नंबर का होगा, जिसमें दौड़ के लिए पचास नंबर निर्धारित है। और ये दौड़ का टाइमिंग बताया गया है कि चार मिनट से कम अगर आप कोई कैंडिडेट क्वालिफाई करता है, चार मिनट से कम में अपना दौड़ कंप्लीट करता है रनिंग, तो उसको पचास नंबर मिलेगा। चार मिनट से चार मिनट के बीस सेकंड के बीच में चालीस अंक, तो इस तरह से ये नंबर दिया है। यहाँ पर उसी तरह से गोला फेंक का है ये, तो ये गोला फेंक भी है जो बारह पाउंड का, यानी कि लगभग छः सात के जी का जो है आपको एक गोला फेंकना होगा, ठीक है। और न्यूनतम जो है बारह फीट फेंकना होगा, और उससे ज़्यादा अगर आप फेंकते हो तो उसके अनुसार ये आपके नंबर बताया गया कि कितना नंबर आपको ऐड किया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते और थोड़ा सा उसी तरह से हाई जंप है, ऊंची कूद है, पच्चीस नंबर है मिनिमम, और तीन फीट आपको जो है, सॉरी पच्चीस नंबर मैक्सिमम है, और मिनिमम आपको तीन फीट जो है छलांग छलांग करना है, यानी जंपिंग करना है। उससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आपका ये नंबर ऐड होगा, ठीक है। उसके बाद जो देखिए यहाँ पे मेधा सूची का निर्माण कैसे होगा, मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, तो यहाँ पे मेधा सूची का निर्माण जो शारीरिक दक्षता परीक्षा के अधीन तीनों स्पर्धा, यानी कि जो लंबी जो आपका रनिंग में, जो आपका हाई जंप में, जो आपको गोला फेंकने में जो आपका नंबर मिलेगा, उसी को जोड़कर जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, ठीक है।
रिक्ति कितने हैं? चार सौ चौवन है। बाकी मैं चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही बता रहा हूँ, ठीक है। आरक्षण से संबंधित चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। कटअप देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ यह स्पष्ट किया जाता है कि अनुसूचित जाति की महिलाएं अभ्यर्थी या महिला गृह रक्षक अभ्यर्थियों के लिए आयु, शैक्षणिक योग्यता, प्रशिक्षण के लिए कटऑफ की तिथि एक जनवरी 2020 है। मैंने पहले ही बताया कि अगर आप जो ट्वेल्थ जो है इस साल पास की है तो आप जो है इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आपका जो है एप्लीकेशन बाद में जाके रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद ये मेडिकल का कंडीशन है, ये चलिए आप देख लीजिएगा। उसी तरह से सर्टिफिकेट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के लिए आपको ये साइट जो है विजिट करना होगा, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो ये आपका डायरेक्टली ओपन हो जाएगा, या ये वेबसाइट में आपको लिंक में नीचे दे दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते थोड़ा सा और मैं एप्लीकेशन फ़ीस जो है एक सौ बारह रुपये है, ठीक है। और ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे करना है ये यहाँ पर सारा निर्देश दिया हुआ है, ठीक है, किस तरह से आपको ऑनलाइन करना है आप यहाँ पे पढ़ लीजिए, और चाहिए तो खुद से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं तो मैं आपको एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा कि कैसे आपको जो है ऑनलाइन अप्लाई करना है, या आप कहीं पर आप साइबर कैफे में जाकर भी ऑनलाइन करवा सकती हैं। चलिए ये सारा डिटेल आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें सारा प्रक्रिया बताया गया कैसे ऑनलाइन करना है। notification आप जरूर पढ़ लीजिएगा, कोई भी वैकेंसी निकलता है तो उसका notification आपको खुद से जरूर पढ़ना चाहिए, सिर्फ यूट्यूब के भरोसे या किसी भी के भरोसे नहीं होना चाहिए। notification में हर एक बात मेंशन किया गया होता है, तो notification आप जरूर पढ़ लीजिएगा। कोई अगर बात समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट करके कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको बता दूंगा, ठीक है। कोई भी लाइन अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप जरूर पूछ लीजिएगा, लेकिन notification आप खुद से जरूर पढ़िएगा। notification को मैंने यहाँ पे नीचे लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, या इसके वेबसाइट पर भी जाकर वहाँ से भी notification जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये कुछ रीजन बताया गया है जिसके कारण आपका जो है आवेदन जो है रिजेक्ट किया जा सकता है, तो ये एक बार देख लीजिएगा कि क्या क्या गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको जो है लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए।